तो class 10 के एनसीईआरटी मैथ के सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग उदाहरण तीन को सॉल्व करेंगे, जो कि प्रश्नावली आठ दशमलव एक के ठीक पहले है। यहाँ पे है त्रिभुज ए सी बी लीजिए, जिसका कोण सी समकोण है। समकोण का मतलब 90 डिग्री का कोण है, यानी तो इसमें कोण सी जो है वो समकोण है। आगे बोला कि जिसमें मतलब इस त्रिभुज में ए बी बराबर उनतीस इकाई, बी सी बराबर इक्कीस इकाई और कोण ए बी सी थीटा। देखिए आकृति आठ दशमलव एक जीरो। तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। तो हमें आकृति आठ दशमलव एक जीरो दिया हुआ है, यानी वो रहा ये आकृति। इस आकृति में कोण सी जो है वो समकोण है, यानी नब्बे डिग्री है। उसके बाद ए बी बराबर ए बी बराबर उनतीस इकाई है और बी सी बराबर कितना है, इक्कीस इकाई है। और ये जो कोण ए बी सी है, ए बी सी वो क्या है, थीटा है। अब हमें आगे जो है एक नंबर और दो नंबर वाले जो प्रश्न है इनके मान निकालना है। अब इनके मान को निकालने के लिए इस त्रिभुज के तीनों भुजाओं का मान पता होना चाहिए। यहाँ पे दो भुजा का मान पता है, एक भुजा यहाँ पे, दूसरा यहाँ पे पता है, लेकिन हमें एसी का मान पता नहीं है। तो पाइथागोरस प्रमेय से हम लोग एसी के मान को निकाल लेंगे। तो चलिए सबसे पहले तो हम लिखेंगे यहाँ पे हल, और जो जो चीज दिया है उसको उतार लेंगे। दिया है, क्या दिया है कि त्रिभुज ए सी बी में कोण सी, ये जो कोण सी है ये कोण सी समकोण मतलब 90 डिग्री का कोण है। उसके बाद आगे कहा है कि ए बी का मान 29 है और उसके बगल में बी सी का मान 21 है। और यहां पे बोला कि कोण ए बी सी बराबर थीटा, कोण ए बी सी बराबर थीटा। अब ए सी के मान को हम लोग पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लेंगे। तो यहां पे लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, और पाइथागोरस प्रमेय होता है एच स्क्वायर बराबर P square plus B square. H का मतलब कर्ण, पी का मतलब लंब और बी का मतलब आधार होता है। चलिए यहां देखिए फिगर में ये जो 90 डिग्री का कोण है इसके ठीक सामने वाले भुजा को एच बोलते हैं, यानी जो 29 है ए बी ये एच हो जाएगा। उसके बाद हमें कोण कौन सा दिया हुआ है, हमें कोण थीटा दिया हुआ है। तो जो कोण थीटा दिया हुआ है इसके सामने वाले कोण वाले भुजा को हम लोग क्या बोलते हैं, पी बोलते हैं।
और इस थीटा से जो लगा हुआ भुजा ये है, इसको हम लोग बी बोलते हैं। वैसे थीटा से सटा हुआ लगा हुआ भुजा तो ये भी है ना, लेकिन 90 डिग्री के सामने ये तो एच हो गया, दूसरा सटा हुआ या लगा हुआ भुजा ये है तो इसको हम लोग बी बोलेंगे। 90 डिग्री के सामने ये एच हो गया, दिया हुआ कोण के सामने ये पी हो गया, जो बचा ये बी होता है। ठीक है, तो यहां देखिए एच का मान कितना है, 29 है, और एच पे स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देंगे बराबर। पी देखिए, पी थीटा के सामने AC क्या है, P है, तो हम लोग लिख लेंगे AC पर स्क्वायर, क्योंकि AC का मान कुछ भी दिया हुआ नहीं है, प्लस करेंगे। अब यहाँ B जो है, B का मान कितना दिया हुआ है, 21, तो B के जगह में 21 लिखेंगे, B पर स्क्वायर तो इस पर भी स्क्वायर लिखेंगे। अब यहाँ देखिए 29 पर स्क्वायर का मतलब 29 गुना 29 841 होता है, बराबर करेंगे AC स्क्वायर 21 पर स्क्वायर, 21 गुना 21 441 होता है। अब यहाँ देखिए 841, 441 को इस तरफ लेके आएंगे तो माइनस चार सौ इकतालीस बराबर ए सी स्क्वायर, यहाँ पे घटेगा तो हो जाएगा 400। अब देखिए यहाँ ध्यान से देखिए, तो इधर वर्गमूल हो जाएगा। यहाँ एसी का, यहाँ एसी का जो स्क्वायर को हटाए ना तो इधर रूट हो जाएगा, स्क्वायर इधर हटेगा तो रूट हो जाएगा, यहाँ घटाए तो 400 हो गया। अब 400 का वर्गमूल कितना होता है, 20 होता है, बराबर एसी, यानी ये जो एसी है पी का मान निकला है 20। अब जो एक नंबर और दो नंबर में जो प्रश्न है, आइए उनके मानों को निकाल लेते हैं। सबसे पहले एक नंबर को निकालेंगे कि cos square theta plus sine square theta का मान निकाल लेंगे। यानी एक नंबर में था cos square theta plus sine square theta, आइए इसके मान को निकाल लेंगे। कोस का सूत्र होता है बी बाय एच, इस पर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा लेंगे, बीच में प्लस है, साइन का होता है पी बाय एच, यहाँ स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा लेंगे। यहाँ ध्यान से समझिएगा, बी देखिए, बी का मान 21 है तो 21 लिखेंगे, बट्टा एच का मान कितना है 29 है तो 29 लिख लेंगे, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा लेंगे, प्लस पी का मान देखिए 20 है और एच का मान कितना है 29 है, स्क्वायर लगा लेंगे। ये 21 पर स्क्वायर मतलब 21 गुना 21 होगा 441, 29 पर स्क्वायर, ये स्क्वायर जो है ये पावर दो उनतीस के साथ भी है तो 29 गुना 29 हो जाएगा 841, बीच में प्लस ये स्क्वायर 20 के साथ है तो 20 गुना 20 हो जाएगा 400, बट्टा में उनतीस पर पावर दो मतलब उनतीस गुना उनतीस आठ सौ इकतालीस।
आगे बढ़ाएंगे, देखिए नीचे 841 है और यहाँ भी 841 है, तो 841 और 841 का एलसीएम 841 हो जाएगा। 841 841 मैच कर रहा है, समाप्त हो जाएगा, ऊपर वाला उतर जाएगा, बीच में है प्लस। फिर देखिए 841 841 समाप्त हो गया, ऊपर वाला जो 400 है इसको उतार लेंगे। 441 से 400 जुटेगा तो हो जाएगा 841 बट्टे में कितना है 841, तो ऊपर नीचे कट के समाप्त हो जाएगा। एक बट्टा एक का मतलब एक, यानी cos square theta plus sine square theta का मान कितना निकला है, एक निकला है। आइए दूसरा नंबर को निकाल लेते हैं। देखिए दो नंबर में हमें क्या निकालना है, दो नंबर में हमें निकालना है cos square theta minus sine square theta का मान। चलिए दो नंबर में क्या निकालना है हमें, एक नया पेज ले लिए, पेज समाप्त हो गया है, तो यहाँ पे है cos square theta minus sine square theta. यहाँ पे कोस जो है, कोस का सूत्र होता है b by H square है तो स्क्वायर लगाएंगे, माइनस साइन का सूत्र होता है p by H square है तो स्क्वायर लगा देंगे। अब मानों को त्रिभुज से देख करके लिख लेंगे। देखिए यहाँ पे, यहाँ b का मान 21 है तो b के जगह में 21 बट्टा h, h का मान मान 29 है, इस पर कर लेंगे स्क्वायर माइनस p का मान देखिए तो कितना है 20 और h का मान कितना है 29, इस पर लगा लेंगे स्क्वायर। देखिए ये पावर दो 21 के साथ है तो 21 गुना इक्कीस चार सौ इकतालीस और 29 पर पावर दो मतलब उनतीस गुना उनतीस आठ सौ इकतालीस, बीच में माइनस है और यहाँ स्क्वायर 20 के साथ है तो 20 गुना 20 400 हो जाएगा और ये पावर दो उनतीस के साथ है तो उनतीस गुना उनतीस आठ सौ इकतालीस हो जाएगा। अब सिंपल सा यहाँ पे नीचे में 841 है तो 841 और 841 का एलसीएम 841 होगा। 841 841 कट के समाप्त, ऊपर में जो 441 है उसको उतार लेंगे, बीच में यहाँ माइनस करेंगे, 841 यहाँ पर भी है यहाँ पर भी, तो दोनों कट के समाप्त हो जाएगा। इसके ऊपर में 400 को उतार लेंगे और यहाँ ऊपर में घटाएंगे तो हो जाएगा इकतालीस बट्टे आठ सौ इकतालीस, यही हो जाएगा दो नंबर वाला आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।